Hi students, welcome back to our classes. आज हम Unit 2 के Part 4 को डिस्कस करने वाले हैं। ये एक काफी बड़ा टॉपिक है जो कि है Personality. ठीक है, Personality आप सब जानते हो क्या वर्ड है, ये वर्ड सुना है हमने पहले भी। इस लेक्चर को मैंने Personality टॉपिक को एक्चुअली मैंने थोड़े पार्ट्स में स्प्लिट किया है, क्योंकि अगर मैं एक ही लेक्चर में बना देती तो वो थोड़ा लंबा जाता और कभी कभार वो इंटरेस्ट लैक हो जाता है इतनी लंबे लंबे लेक्चर्स में। तो इसका हम सेकेंड पार्ट है इस Personality टॉपिक का। देखो इसमें क्या है, it has been old practice to classify personality into various category, यानी हमने Personality को बहुत कैटेगराइज किया है, बहुत चीजों में बांटा है। एंशिएंट हमारे इंडियन फिलोसोफर्स के हिसाब से Personality तीन पार्ट में डिवाइडेड है, सत, रज एंड तम। ठीक है, सत मीन्स एसेंस, किसी चीज का एसेंस। ठीक है, जैसे सतगुण, ये क्या है, फर्स्ट है ये क्वालिटी जो कि हमारे ह्यूमैनिटी या अच्छाई हमारी से जो क्वालिटी होती है उससे रिलेटेड है, गुडनेस से। रज यानी हमारा रजोगुण या रजगुण, ये हमारा passion for love and pleasure, यानी इसमें क्या है, एक इंसान के जो वर्ल्डली यानी संसारिक जो उसको डिजायर्स हैं, उसका पैशन है, उससे ये रिलेटेड है। तम यानी तमोगुण, ये हमारा सिन, एंगर, इग्नोरेंस, उन चीजों से है, मतलब जो हम यू नो डार्कनेस जो आप कह लो, ठीक है, यानी कि गुस्सा आना, किसी चीज गुस्सा करना, किसी चीज के खिलाफ किसी को इग्नोर करना, ठीक है। Again I would like to mention pronunciation vary हो सकती है, आप अपनी लैंग्वेज में जो भी बोलना चाहें आप पढ़ सकते हैं, बोल सकते हैं, ठीक है। ये मेरी पर्टिकुलर प्रोनाउंसिएशन है वर्ड की। So this is the first classification. Kretschmer's classification, Ernst Kretschmer हमारे एक जर्मन साइकियाट्रिस्ट हैं जिन्होंने चार टाइप्स में डिवाइड किया है और उनके बेसिस क्या है, फिजिकल कॉन्स्टिट्यूशन के बेस पे उन्होंने Personality को डिवाइड किया है। सबसे पहला है एस्थेनिक। एस्थेनिक कौन से लोग होते हैं, जो बहुत पतले से होते हैं, बहुत डेलिकेट छुई मुई टाइप्स, ठीक है, शॉर्ट शोल्डर, उनके शोल्डर्स छोटे रहते हैं और उनके बॉडी पार्ट्स लंबे और बहुत पतले रहते हैं और ये फिजिकली काफी स्ट्रांग नहीं रहते, ठीक है। और इनका काम क्या है, इनका काम ज्यादातर रहता है दूसरों के बारे में बात करना, उनमें गलतियां निकालना, लेकिन इन्हें खुद में गलती कोई निकाले ये पसंद नहीं है। एथलेटिक लोग हो गए, इनकी बिल्ड काफी स्ट्रांग रहती है, ठीक है, एनर्जेटिक मस्कुलर होते हैं, शोल्डर इनके ब्रॉड रहेंगे और इनके बॉडी पार्ट्स लंबे और स्ट्रांग हैं, फिजिकली अट्रैक्टिव हैं और ये ऑप्टिमिस्टिक यानी पॉजिटिव सोच रखने वाले लोग हैं। देन पिकनिक लोग, पिकनिक Personality कौन सी हुई, ये इनकी फिजिक राउंड, मोटे छोटे गोलमोल टाइप्स, ये भी स्ट्रांग और हेल्दी हैं, इनका राउंड चेस्ट रहता है और इनका प्लम्प फेस, ऐसा गोल सा फूला फूला फेस है। एंड ये लोग बहुत इजी गोइंग, मतलब बहुत यू नो चिल टाइप्स के और सोशल टाइप के लोग हैं। देन डिस्प्लास्टिक, जो ऊपर की तीनों क्वालिटीज मिला के जिसमें हो वो हमारे डिस्प्लास्टिक टाइप के हो गए, ठीक है, इजी था।
नेक्स्ट हमारा जंग्स classification जो कि हमारे कार्ल जी जंग ने दिए हैं। तीन है इंट्रोवर्ट्स, एक्सट्रोवर्ट्स, एम्बीवर्ट्स। हम सबने ये वर्ड सुने हैं। इंट्रोवर्ट्स जो थोड़ा कम बोलना पसंद करते हैं, थोड़े रिजर्व होते हैं, अपने अपने में रहते हैं, ये फ्लेक्सिबल नहीं होते हैं, मतलब ज़्यादा you know थोड़ा चिंतित से ही रहते हैं एंड इनको सोशल होना पसंद नहीं है, ज़्यादा दोस्त बनाना पसंद नहीं होता, इतने पॉपुलर नहीं है। ऑब्वियस सब लिंक्ड है, देखो कम बोल रहे हैं तो दोस्त कम है, तो मतलब पॉपुलर नहीं है बहुत ज़्यादा, अपने ही अपने में है, बाहरी दुनिया से ज़्यादा लेना देना नहीं है, क्योंकि अपने में ही रहते हैं तो अच्छे विचार बहुत करते हैं, तो ये अच्छे थिंकर्स होते हैं, लेकिन अपनी बात को बोलकर नहीं लिखकर चाहे तो एक्सप्रेस कर सकते हैं। ज़्यादातर पोएट्स, फिलोसोफर्स, साइंटिस्ट इसी कैटेगरी में आते हैं। एक्सट्रोवर्ट की बात करो, इनको बाहरी वर्ल्ड से बहुत मतलब है, बहुत करेजियस हो, साहस होता है इनमें, इनको डर जल्दी नहीं लगता, पॉजिटिव थिंकिंग होती है और एनवायरनमेंट में अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं। समय के साथ अपने व्यूज चेंज करने में बिल्कुल उनको कोई आपत्ति नहीं है, केयर फ्री हैं, ठीक है, क्वालिटीज अडॉप्ट कर लेते हैं और पॉलिटिशियन, सोशल वर्कर्स इस कैटेगरी में हमारे आते हैं। नेक्स्ट हमारा है एम्बीवर्ट्स। एम्बीवर्ट्स वो लोग होते हैं ना तो पूरी तरह इंट्रोवर्ट्स हैं ना पूरी तरह एक्सट्रोवर्ट्स हैं, क्योंकि उनमें दोनों की क्वालिटीज हैं, ठीक है। ज्यादातर लोग इसी कैटेगरी में आते हैं, मतलब अपने दोस्त के साथ होंगे तो अच्छे से बहुत बोल दिया एंड अपने नोन पीपल में काफी मतलब हंस करके बोल लिया, ऐसे एकदम नए लोगों में जल्दी नहीं बट धीरे धीरे घुल गए, ठीक है, तो वो हमारे एम्बीवर्ट्स हो गए। नेक्स्ट है हमारा शेल्डन classification जो कि हमारे will, William H Sheldon ने दी है। एंडोमॉर्फिक, मीसोमॉर्फिक, एक्टोमॉर्फिक। एंडोमॉर्फिक कौन से हो गए? जिनकी बहुत ही टेंडर सी फिजिक है, ये ना फैट से हैं, प्लम्प फेस है, हाईली डेवलप्ड है, लेकिन उनका स्ट्रक्चर जो ढांचा है वो थोड़ा वीक ही रहता है, काफी एनर्जेटिक नहीं है ये लोग और इजी गोइंग है, ठीक है। मीसोमॉर्फिक वो लोग जो फिजिकली स्ट्रांग है, स्ट्रॉन्ग फिजिक, अच्छी हेल्थ, एनर्जेटिक हैं और आपके करेजियस, इनमें बहुत साहस रहता है। एक्टोमॉर्फिक वाले लोग फिजिकली वीक ही रहते हैं, नेचर में काफी डरे डरे हैं, इनकी हड्डियाँ बहुत ज्यादा आपकी you know कमजोर हैं, लंबे होंगे लेकिन एनर्जी नहीं होगी, नेचर में भी काफी you know ढीले ढाले से होंगे और बहुत ही अनसोशल टाइप के होंगे। Then हमारी आइसनिक या इसने classification जो कि हमारे एच जे आइसनिक ने दी है, अगेन इसमें भी वही है, introvert, extrovert, neurotics and psychotics. अब देखो इंट्रोवर्ट एक्सट्रोवर्ट अभी मैंने एक्सप्लेन किया था। इंट्रोवर्ट जो लोग आप अपने आप में ही रहें, शाय हों, थोड़े कम मतलब बाहर के वर्ल्ड से उनका लेना देना हो, आप अपने आप में रीडिंग वगैरह में लगे रहें, ठीक है। और अच्छा कंट्रोल होता है इनके अंदर अपनी फीलिंग्स और इमोशंस के ऊपर, बहुत जल्दी एक्साइटेड नहीं हो जाते। एक्सट्रोवर्ट इजी गोइंग लोग, सोशल, ऑप्टिमिस्टिक, लेकिन ये बहुत जल्दी एक्साइटेड हो जाते हैं, ठीक है।
न्यूरोटिक्स क्या होते हैं? देखो William Cullen use this word first time people suffering from psychoneurosis is called neurotic ठीक है? ऐसे इंसान में दिक्कत क्या होती है? Such person is unable to satisfy his need यानी वो क्या है? अनसेटिस्फाइड है। हमेशा थोड़े वरिड से रहते हैं छुई मुई टाइप्स you know जल्दी इजीली जगहों पे एडजस्ट नहीं कर सकते क्योंकि बहुत हमेशा ही परेशान रहते हैं। हमने देखे होंगे ना, कुछ लोग होते हैं, हम कहते हैं, अरे तुझे कितनी चिंता है, इतना क्यों मतलब परेशान रहता है या रहती है? तो ये वो हो गई क्लासिफाई देन हमारा साइकोटिक्स कौन से हो गए? वो इंसान जो डिप्रेशन सफर कर रहे हैं, जो सैड रहते हैं, वो भी जल्दी इजीली एनवायरनमेंट में एडजस्ट नहीं कर पाते हैं और किसी की सिचुएशन में ये सटल मतलब you know थोड़ा सटल बिहेव नहीं कर पाते हैं और ये भी काफी एंटी सोशल है, इनको भी सोशल होना पसंद नहीं है। तो यही classification थी, इसमें इतना ही है। आप अगर मैंने सबके सब टेबल फॉर्म में डाली है ताकि आपको you know याद करना बहुत ईजी हो जाए। सबका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, प्रेजेंटेशन व्यू में इसीलिए डाला है ताकि you know easily readable हो, अंडरस्टैंडेबल हो। स्क्रीनशॉट ले लीजिए एंड इसको आप अपने exam के लिए पढ़ सकते हैं। So thank you for watching and keep learning students.